भाई ipl की शुरुआत तो धमाकेदार मैचेस से हुई है, जहां चेन्नई और दिल्ली के बीच हुए सेकंड मैच में चेले ने गुरु को मात देते हुए सात विकेट से मैच अपने नाम किया है। तो दोस्तों, होने वाले इस फोर्थ मैच में क्या पंजाब पर भारी पड़ सकती है राजस्थान की नई कप्तानी? हेलो Cricket Line Guru की जनता, आज अपने इस pre-match analysis में हम कवर करेंगे होने वाले इस मुकाबले को जो खेला जाएगा Rajasthan Royals और Punjab Kings के बीच twelfth April को शाम साढ़े सात बजे से। अब दोस्तों, यहां दोनों टीम्स को लेकर सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान ऑन पेपर काफी बैलेंस टीम नजर आ रही है, जिनके पास बेहतर All Rounders मौजूद हैं। वहीं दूसरी ओर Punjab Kings के पास top class experienced Indian players के मुकाबले ओवरसीज प्लेयर्स ज्यादा मौजूद हैं, बट ओवरसीज स्लॉट तो सिर्फ चार हैं, ऐसे में ये एक प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस मैच में पंजाब के विस्फोटक बल्लेबाजों की चलेगी या राजस्थान की बैलेंस टीम बाजी मारेगी? दोस्तों, अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें और साथ ही अगर आपने अभी तक Cricket Line Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, आज ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ipl से जुड़ी सारी इंफॉर्मेशन पाएं। अब हम analysis की शुरुआत करते हैं दोनों टीम्स के Head-to-Head comparison के साथ। तो भाई लोग, पंजाब और राजस्थान के बीच अभी तक टोटल 21 मैचेस खेले जा चुके हैं, जहां Punjab Kings जीती है 9 बार, तो वहीं Rajasthan Royals का झंडा ऊंचा रहा है 12 बार। मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर की बात करें तो मैक्सिमम स्कोर Punjab Kings का रहा है 223 रन और मिनिमम स्कोर रहा है 124 रन। वहीं मैक्सिमम स्कोर Rajasthan Royals का रहा है 226 रन और मिनिमम स्कोर रहा है 112 रन। एवरेज स्कोर की यहां पर दोस्तों बात करें तो Punjab Kings का रहा है एक रन, तो वहीं Rajasthan Royals का रहा है 170 रन। अब इस लिहाज से देखा जाए तो राजस्थान के सूरमाओं के सामने पंजाब की दहाड़ थोड़ी फीकी दिखी है एंड लास्ट ईयर के एडिशन में भी राजस्थान ने ही दोनों मैचेस अपने नाम किए थे। But considering the strong batting lineup of Punjab, scenario कभी भी चेंज हो सकता है। आ जाते हैं अपने दूसरे सेगमेंट पर और बात करते हैं मैच के वेन्यू की। वंस अगेन ये मैच खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में और जैसा कि हमने सेकंड मैच में प्रिडिक्ट किया था, स्कोर हायर एंड पर गया था and 188 was a competitive target. बात करें टॉस की तो वेन्यू का पहला मैच रन चेस करने वाली टीम ने ही जीता था एंड we expect कि इस बार भी टॉस जीतकर कैप्टन्स बॉलिंग करना पसंद करेंगे। खैर, बॉलिंग के लिहाज से देखा जाए तो ट्रैक गेंदबाजों को उतना फेवर करता नहीं दिखा था एंड ऑलमोस्ट सभी बॉलर्स की इकोनॉमी 10 के अराउंड रही थी। ऐसे में अगर हम गौर करें बॉलर्स के स्टैट्स पर तो दोस्तों टोटल 10 विकेट इस सेकंड मैच में चटकाए गए थे, जहां पेसर्स ने लिए थे 8 विकेट तो स्पिनर्स के नाम रहा था सिर्फ एक विकेट और एक विकेट रन आउट द्वारा लिया गया था।
अब एक बार हम नजर डालें वानखेड़े के ओवरऑल स्टैट्स पर, तो दोस्तों यहां खेले गए सभी t20 मैचेस को अगर हम कंसीडर करें तो टोटल 74 मैचेस अभी तक यहां पर खेले जा चुके हैं, जहां पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 36 टाइम्स जीती है और रन चेज करने वाली टीम 38 टाइम्स जीती है। एवरेज स्कोर अगर हम देखें पहले बैटिंग करने वाली टीम का तो वो रहा है 166 रन्स। हाईएस्ट और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो यहां पर दोस्तों हाईएस्ट स्कोर रहा है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के नाम 235 रन एक विकेट पर, और लोएस्ट स्कोर रहा है कोलकाता नाइट राइडर्स के नाम 67 रन 10 विकेट पर। स्कोरिंग पैटर्न पे अगर हम जाएं दोस्तों तो बिलो 150 का जो स्कोर है वो 18 बार बनाया गया है। स्कोर बिटवीन 150 टू 169 17 टाइम्स बनाया गया है। स्कोर बिटवीन 170 टू 189 28 टाइम्स बनाया गया है और अबव 190 का स्कोर 11 बार बनाया जा चुका है। तो दोस्तों इस लिहाज से अगर हम देखें तो स्कोर एक बार फिर हायर एंड पे जा सकता है, लेकिन क्या इस बार टीम्स 190 प्लस का स्कोर अचीव कर पाएंगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अब फटाफट से दोनों टीम्स को इंडिविजुअली एनालाइज कर लेते हैं। पहले बात करते हैं टीम Rajasthan Royals की। दोस्तों नो डाउट ipl का लास्ट सीजन रॉयल्स के लिए कुछ खास नहीं रहा था, जहां वो 14 मैचेस में 6 पॉइंट्स के साथ लास्ट पोजीशन पर रहे थे और इसका सिर्फ एक रीजन था, इनकी कमजोर गेंदबाजी। खैर इस फोर्टीन्थ एडिशन में टीम को लीड करेंगे young and talented Sanju Samson, जिन्होंने लास्ट सीजन 14 मैचेस में 375 रन बनाए थे एट एन एवरेज ऑफ 158.8। जाहिर सी बात है एज अ कैप्टन ऋषभ पंत ने फर्स्ट मैच जीता है और अब सबकी निगाहें संजू सैमसन की कैप्टनसी पर रहेंगी। गौर करें टीम के ओवरसीज प्लेयर्स पर तो दोस्तों टीम में जोफ्रा आर्चर की गैर मौजूदगी टीम का बॉलिंग अटैक कमजोर कर सकती है, बट यहां क्रिस मॉरिस की मौजूदगी टीम को न केवल एक एक्सपीरियंस बॉलर प्रोवाइड करती है but as a batsman batting lineup में डेप्थ देती है। साथ ही world number 2 allrounder Ben Stokes के रहने से टीम का मोराल डेफिनेटली हाई होता है। डेविड मिलर और जॉश बटलर चार ओवरसीज प्लेयर्स की लिस्ट में टॉप पर आते हैं। दोनों ही वर्ल्ड क्लास बैट्समैन हैं और टीम का बैटिंग लाइनअप इनके रहने से और ज्यादा स्ट्रांग होता दिखाई देता है, जहां डेविड मिलर खास तौर पर रिसेंटली अच्छा परफॉर्म करते दिखे हैं। ये तो हैं वो प्लेयर्स जो इस फर्स्ट मैच में खेल सकते हैं। इनके अलावा एंड्रू टाई, लियम लिविंगस्टोन और मुस्तफिजुर रहमान कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्हें आगे के मैचेस में मौका मिल सकता है। खैर ये तो हुई बात ओवरसीज प्लेयर्स की, बट Rajasthan की रॉयल सेना में इंडियन प्लेयर्स का भी अच्छा कॉम्बिनेशन अवेलेबल है। कैप्टन संजू सैमसन के साथ साथ यहां टीम को शिवम दुबे और राहुल तेवतिया जैसे दमदार खिलाड़ी मिलते हैं, जिन्होंने लास्ट सीजन उम्दा प्रदर्शन किया था और सभी को इंप्रेस किया था। इमर्जिंग टैलेंट की रेस में यशस्वी जायसवाल और रियान पराग दो ऐसे प्लेयर्स हैं जो इस करंट सीजन में टीम के लिए इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन करना चाहेंगे और टीम भी इन युवा खिलाड़ियों को मौका जरूर देना चाहेगी। यहां पर जो छोटा सा वीक लिंक सामने दिखाई देता है वो है इनका बॉलिंग अटैक। आर्चर के बिना टीम मेनली डिपेंड करेगी क्रिस मॉरिस और बेन स्टोक्स पर, और ऐसे में फॉर सपोर्ट कार्तिक त्यागी और श्रेयस गोपाल को फील्ड पर अपना 100% देना ही होगा। देखा जाए तो इस गैप को फिल करने के लिए टीम मुस्तफिजुर रहमान को प्लेइंग 11 में शामिल कर सकती है, but that means David Miller को प्लेइंग 11 से बाहर होना होगा। वेल लेट्स होप Rajasthan इस सीजन जल्द से जल्द अपनी बेस्ट प्लेइंग 11 सेटअप करने में सक्सेसफुल हो और इस टूर्नामेंट में बेहतर परफॉर्म करे। ये तो हुई बात Rajasthan Royals की, बढ़ते हैं दूसरी टीम की ओर। भाई किंग्स 11 Punjab से Punjab Kings तक का सफर कुछ खास तो नहीं रहा है, बट लास्ट सीजन में टीम ने काफी हद तक अपने इरादे साफ किए थे एंड we expect कि टीम इस बार भी वही फॉर्म बरकरार रखे। विस्फोटक बल्लेबाजों से भरी ये टीम हमेशा गेम में टर्निंग पॉइंट लाती रही है और उसका रीजन है केएल राहुल और मयंक अग्रवाल की सलामी जोड़ी, जहां लास्ट सीजन केएल ipl के हाईएस्ट रन स्कोरर थे और मयंक ने भी दमदार पारियां खेली थीं। फरवरी में हुए ऑक्शन में Punjab Kings Dawid Malan, Jhye Richardson और राइली मेरेडिथ को खरीदने में सक्सेसफुल रही थी, जिसके बाद हम टीम के बैटिंग लाइनअप और बॉलिंग अटैक को और स्ट्रांग होते देख सकते हैं। Last year team mostly Mohammed Shami और क्रिस जॉर्डन पर डिपेंड होती दिखी थी, बट जे रिचर्डसन और राइली मेरेडिथ के आने से बॉलिंग अटैक और ज्यादा वास्ट होता दिखता है। यूनिवर्स बॉस क्रिस गेल और निकोलस पूरन के साथ साथ टीम में शाहरुख खान की भी एंट्री हुई है, जिससे टीम ओवरऑल काफी बैलेंस्ड हुई है। खैर बात स्पिन अटैक की करें तो Punjab के पास रवि बिश्नोई और मुरुगन अश्विन जैसे गेंदबाज मौजूद हैं, जिन्होंने लास्ट सीजन में टोटल 22 विकेट्स चटकाए थे और कुछ क्रूशियल मैचेस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। इस हिसाब से देखा जाए तो टीम काफी सेटल्ड है, जिनके पास बैट्समैन से लेकर पेस और स्पिन का अच्छा कॉम्बिनेशन अवेलेबल है। But to find the perfect playing 11 is a nasty task और हम चाहेंगे कि Punjab जल्द से जल्द अपना प्लेइंग 11 ढूंढे और वापस से ipl में धमाल मचाए। तो दोस्तों यहां पर दोनों टीम्स को एनालाइज करने के बाद इनके संभावित 11 खिलाड़ी कौन हो सकते हैं, यानी कि Probable Playing XI क्या हो सकती है दोनों टीम्स की, आइए देख लेते हैं। Rajasthan की ओर से ये मैच खेल सकते हैं Sanju Samson, Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Shivam Dube, David Miller, Ben Stokes, Riyan Parag, Chris Morris, Rahul Tewatia, Kartik Tyagi और श्रेयस गोपाल। वहीं Punjab Kings की ओर से ये मैच खेल सकते हैं KL Rahul, Mayank Agarwal, Chris Gayle, Nicholas Pooran, Dawid Malan, Harpreet Brar, Shahrukh Khan, Jhye Richardson, Ravi Bishnoi, Murugan Ashwin और मोहम्मद शमी। फाइनली अब आ जाते हैं अपने इस फुल प्रूफ Analysis के कंक्लूजन पर। तो भाई लोग, यहां सबसे इंपॉर्टेंट बात जो सामने आई है वो ये कि Punjab कुछ नए प्लेयर्स के साथ सीजन का आगाज करेगी और ऐसे में टीम को जल्द से जल्द अपनी बेस्ट प्लेइंग 11 प्रिपेयर करनी होगी। वहीं दूसरी ओर Rajasthan को मिला है नया कप्तान, जिसके साथ ही मिली है नई उम्मीदें।
टीम वैसे तो काफी बैलेंस नजर आ रही है, बट जहां तक बात बॉलिंग की है तो Rajasthan Punjab के मुकाबले थोड़ी वीक नजर आ रही है एंड कंसिडरिंग द वेन्यू ये मैच काफी हद तक Punjab के शिकंजे में जा सकता है। दोस्तों, आपके अकॉर्डिंग इस मैच में नई कैप्टनसी के अंडर खेलने वाली Rajasthan जीतेगी या केएल राहुल के विस्फोटक बल्लेबाजों वाली Punjab बाजी मारेगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आज के pre-match analysis में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे ipl की लेटेस्ट अपडेट्स एंड मैचेस के analysis के साथ। So stay tuned, follow us on Instagram and keep watching Cricket Line Guru.